लिए बिखार निखाई चुनाव की गोशना भले ही ना हुई हो लेकिन चुनाव को लेकर बिहार निर्वाचुन आयोग ने मुख्य पार्शत उक मुख्य पार्शत और पार्शत का चुनाव लड़ने वाले उमिद्वारों के लिए सिंबल की सूची जारी कर दी है जारी किये गए जानकारी के निसार मुख्य पार्शत उप मुख्य पार्शत और पार्शत पत के लिए लग अलग चुनाव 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 मिलने वाले हैं कोई कप प्लेट लेकर बोट मांगते हुए नजर आएगा तो कोई सीढ़ी, हार्मोनियम, शंक तराजू, कार और घोड़ा के सहारे अपनी चुनावी नईया पाद लगाने की कोशिश करेगा वहें कोई हवाई जहाज और उंट की सवारी करता हुआ भी नजर आने बाला है वहें चुनाव चुनिक अगर बात करें तो मुख्य पारशुत के लिए कपलेट, मोटरसाइकल, नल, ताला चाभी, टम टम, प्रेशन, कुकर, सिलाई मशीन, कबूतर, चर्खा, चारपाई, टाइपराइटर, मचरी, वैन, मेज, टेबल लांप, रेल इंजन, गास सिलिंडर, हार्मोनियम, बल्ब, जलता दिया, कोट, जोडा हिरन, मुर्गा, पाच्वा, लेटर बॉक्स, स्टूल, कुदाल, अल्मीरा, जीप, शंक और सीड़ी है, वहीं उपमुख्य पारश्रत के लिए जो चुनाप चुन हिंदर धारित किये गए हैं, उसमें यहू की बाली, पीपल का पत्ता, घड़ा, चश्मा, कुलहाडी, टेबल फैन, तितली पानी का जहाज, आम, स्कूटर, रोज रोलर, बकरी, हाथ ठेला, बत्तक, तराजु, कार, शाता, डमरू, घोडा, तबला और डोली है, वहीं पारश्रत पत के लिए कलम और दावत, धोलक, टेंपू, वायूयान, मुम्बतिया, काठ गाडी, मोर, चिमनी, क्यामरा, पुल, जोडा बैल, खजूर का पेड, बाल्टी, जग, चापकर, टोकरी, उगता हुआ सूरच, तोता, टेलिविजिन, टॉर्च, डीजल, पंप, टॉफी, गाजर, मुबाइल, ट्राक्टर, कुआ, कुर्सी, स्टोफ, ब्लाक बोर्ट, उंट, किताब, सीटी, हसिया, केतली, ग्य गया है, जिसका उपयोग एक शेत्र में एक से अधिकों मिद्वार होने या विशेश परिस्थति में किया जाएगा, जिन चुनहाव चिन्हों को सुरक्षत रखा गया है, उसमें लट्टू, बगुला, हल, बर्गत का पेड, चौका बेलन, टोप, लिफाफा, मक्का, काच की गलास, अंगुठी, ट्रक, बासुरी, भोजन की थाली, माचिस, हैंगर, कंगा, खल मसूल, खुर्पी, नारियल, बल्ला, फ्रॉक, गुडिया, लेडीज बर्स, ब्रश और मोतियों की माला शामिल है, जिसके बाद से ही आप जानकार मान रहे हैं कि जल्द ही बिहार में निकाई चुनाव की घोशना भी हो सकती है, क्योंकि चुनाव चिन का एलान कर दिया गया है, तो यकीनन चल्द ही चुनाव की तारीक की घोशना भी की जाएगी, इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तब तके लिए धन्यवाद